Hi everyone, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ रोज़ की तरह आप सभी अच्छे होंगे। आज आपके लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेकर आई हूँ जो डेली लाइफ में आपके काम को आसान कर देगी। वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के न्यू न्यू टिप्स लेकर आती रहती हूँ। तो फिर देर ना करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। पहला जो मेरा टिप है वो है इस तरह के कपड़ों को लेकर। जब भी हम मार्केट से न्यू कपड़े लेकर आते हैं तो क्या होता है कि इस तरह के न्यू कपड़ों में बैच लगे होते हैं इस तरह से, तो हम इन बैच को कट करके फेंक देते हैं क्योंकि हम इनका यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि ये यूज़ के लिए नहीं होते हैं। लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी फेंकने वाली चीज़ भी यूज़ के लिए बन सकती है। तो इसको क्या करना है, ऊपर से इस तरह से हम कट करके फेंक देते हैं, लेकिन इनका एक बहुत ही बढ़िया आप यूज़ कर सकते हैं। इनको कट करके इसका ऊपर का भी आप धागा इस तरह से कैंची से कट करके निकाल लें। और ये देखिए ये दो बन गए हैं अच्छी तरह से बैच। तो ये देखिए इनको आप इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप इनको कट करके दो हिस्सों में भी यूज़ कर सकते हैं। तो अक्सर क्या होता है कि हमारे बच्चे जब स्कूल जाते हैं तो बुक्स वगैरह में या फिर कॉपी वगैरह में कोई पेज में कोई चीज़ लर्न करते हैं या फिर लिखते हैं, कभी-कभी लिखते लिखते क्या होता है उनके पेज में इस तरह से पेज गुम हो जाता है, या फिर जब वो लिखते हैं तब भी मोटी मोटी, ये देखिए कितनी ज़्यादा मोटी बुक है, तो मोटी बुक में तो अक्सर ये प्रॉब्लम आती है बच्चों की, एकदम से लर्न करते हैं लेकिन एकदम से उसका पेज गुम हो जाता है। चैप्टर तो उनको पता होता है कौन सा होता है, लेकिन चैप्टर के आगे जो पेज होते हैं वो अक्सर क्या होता है गुम हो जाता है। तो इसके लिए बच्चों के लिए बहुत ही बढ़िया टिप है ये, उनके लिए एक बहुत ही यूज़फुल टिप है। जब भी बच्चे इस तरह से कोई काम कर रहे हों, स्कूल का वर्क कर रहे हों या फिर लर्न कर रहे हों, तो अपने बुक्स के कोई भी पेज में जब वो इस पेज का यूज़ कर रहे हों तो उसमें रख सकते हैं। इससे उनको ये फ़ायदा होगा कि जो पेज वो लर्न कर रहे होंगे, अगर बंद भी हो जाएगी बुक या फिर वो इधर उधर चले भी जाएंगे तो उनको ध्यान रहेगा कि वो किस पेज में काम कर रहे थे, उनका टाइम भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो कॉपी में भी अगर इस तरह से वो रख देंगे तो अगर कभी-कभी क्या होता है घर पे भी वॉशरूम वगैरह जाते हैं तो पेज एकदम से गुम हो जाता है, जिनसे उनका टाइम भी ख़राब होता है। तो कॉपी वगैरह में भी इस तरह से रख देंगे तो उनका टाइम भी ख़राब नहीं होगा। और छोटे बच्चे होते हैं उनको तो ये बिल्कुल यूज़फुल टिप है, उनको भी आप इस तरह से देखकर बच्चों को लर्न करने के लिए पेज रख सकते हैं। तो आई होप आपको ये वाला टिप मेरा पसंद आया होगा। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट जो मेरा टिप है वो है इस तरह की फेविक्विक को लेकर। जब भी हम फेविक्विक का यूज़ करते हैं तो आधी जो पड़ी ही रह जाती है, जिसे हम अलमीरा में इस तरह से लेटा के रख देते हैं। देखिए क्या होता है, लेटा के रखने से ये सारे धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाती है, क्योंकि ये बिल्कुल अगर बंद भी हो तो धीरे धीरे करके या तो सूख जाती है या फिर इस तरह से गिर जाती है अलमीरा में। तो आपको करना क्या होता है, तो दवाई होती है जो ख़राब अगर आपकी पड़ी हो तो ऊपर का उसका ढक्कन होता है जो मेजरमेंट करते हैं, जो five M L ten M L जो मेज़रमेंट करते हैं वो ले लें। तो उसमें ही आप फेविक्विक इस तरह से रखेंगे तो फेविक्विक बिल्कुल भी नहीं गिरेगी और फेविक्विक है बिल्कुल सूखेगी भी नहीं। तो इस तरह से देखिए मेज़रमेंट जो था उसका ढक्कन में आप इस तरह से फेविक्विक रख देंगे तो ये इसको लटा भी नहीं सकते, तो इस तरह ये खड़ी रहेगी तो बिल्कुल भी नहीं गिरेगी। तो इस तरह से जो फेविक्विक यूज़ करेंगे उसके बाद थोड़ी सी बच भी जाएगी, तो इस तरह बाद में आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेरा टिप है वो है इस तरह के विम के खाली पाउच को लेकर। जब भी हम इस तरह का पाउच लेकर आते हैं, इससे हम बर्तन वॉश करते हैं, इसके बाद हम इसको फेंक देते हैं, लेकिन इसका आज मैं बहुत ही बढ़िया आपको यूज़ बताऊंगी। करना क्या है, इसको अंदर से अच्छी तरह से वॉश कर लें। क्या होता है इसमें सर्फ वगैरह जो होता है लिक्विड वो सारा निकाल दें। वॉश करने के बाद इसको आप पानी से, पानी में आराम से इसको भर सकते हैं और इसके बाद इसमें गर्म पानी डाल दें। और ये देखिए इसमें गर्म पानी डालने के बाद जिसके घुटनों में दर्द रहता है तो गर्म सेक इस तरह से कर सकते हैं। एक हफ़्ता दिन में दो बार सुबह शाम सुबह शाम घुटनों का दर्द है झट से गायब हो जाएगा। इस तरह से आप घुटनों का सेक अच्छी तरह से इससे कर सकते हैं। तो घुटनों का सेक करने से क्या होता है कि घुटनों में जो दर्द जितना भी बना रहता है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। और कभी-कभी क्या होता है, कई बार चोट लग जाती है, चोट लगने के बाद बाद डॉक्टर बोलते हैं इसमें ठंडा सेक करो, तो इसके लिए क्या करें, इसको फ्रिज में रख दें और फ्रिज में रखने से जब ये ठंडा हो जाए तो चोट लगने के बाद ठंडा सेक भी इसको कर सकते हैं। तो ये देखिए खाली जो पाउच है जिसे हम फेंक देते थे, तो इसके दो फ़ायदे हैं, ठंडा भी सेक कर सकते हैं और गर्म भी सेक कर सकते हैं। तो इसमें काफ़ी देर तक ठंडा पानी रहता है और गर्म पानी रहता है। तो I hope आपको मेरा ये टिप पसंद आया होगा। और बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट जो मेरा टिप है वो है इस तरह के पर्स को लेकर। कभी-कभी क्या होता है, बरसात के मौसम में हमारे जो पर्स होते हैं वो अंदर से बिल्कुल अजीब से स्मेल आने लग जाती है, जिसको हम वॉश नहीं कर सकते हैं। वॉश करने के बाद पर्स ख़राब हो जाते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, आपको ले लेना है इस तरह का पाउडर और थोड़ा सा पाउडर है इसके अंदर डाल देना है। अंदर जो चैन होती है वहाँ पे डाल देना है और अंदर के साइड इस तरह से अच्छी तरह से डाल देना है। तो अगर कोई सा भी आपका पर्स हो, न्यू पर्स हो, उसके अंदर अगर आपकी स्मेल वगैरह आ रही हो या फिर ख़राब हो अंदर से, तो आप इस तरह से पाउडर डाल सकते हैं। या फिर लेदर का पर्स होता है उसको तो बिल्कुल भी नहीं हम वॉश कर सकते हैं, लेदर के पर्स को वॉश नहीं कर सकते। जो लेदर का पर्स जो होता है वॉश करने के बाद बिल्कुल ही ख़राब हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह के पर्स भी होते हैं जिनको वॉश करने से ख़राब हो जाते हैं, लेकिन क्या करें, आप इसमें पाउडर डाल देंगे तो ये बिल्कुल अंदर से बिल्कुल ठीक हो जाएगा पर्स, इसमें बिल्कुल भी बरसात के मौसम में स्मेल नहीं आएगी। तो ये बहुत ही बढ़िया टिप है, एक बार इस टिप को आप ज़रूर ट्राई करें। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप क्या है। नेक्स्ट जो मेरा टिप है वो है इस तरह के आटे को लेकर।
जब भी हम इस तरह के आटा होता है जो फ्रिज में रखते हैं तो क्या होता है, बाहर से पपड़ी जम जाती है या फिर काला काला हो जाता है। लेकिन हमें उतना ही आटा गूँथना चाहिए जितना हम यूज़ कर सके। फ्रिज में वैसे तो आटा नहीं रखना चाहिए, लेकिन कभी-कभी थोड़ा सा बच भी जाता है आटा, तो हम इसको इस तरह से फ्रिज में रख देते हैं। फ्रिज में रखने के बाद क्या होता है, आटा काला पड़ जाता है या फिर उसमें थोड़ी थोड़ी पपड़ी जम जाती है। तो इसलिए जब भी आटा थोड़ा सा भी बच जाए तो उसको रखने के लिए आप आटे को इस तरह से अच्छी तरह से कर लें और इसके बाद आपको ले लेना है थोड़ा सा गीला कपड़ा। पानी नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा गीला ही है, लेकिन इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरह से इसमें आटे को अच्छी तरह से ढक दें और ढकने के बाद प्लास्टिक के बाउल में इस तरह से आप रख देंगे और इसके बाद इसके ऊपर जो ढक्कन लगा दें। ढक्कन बिल्कुल इसके ऊपर ऐसा हो कि बिल्कुल भी इसके अंदर एयर नहीं जाए। तो इसके बाद इस आटे को आप फ्रिज में रख देंगे तो बिल्कुल भी आटा जो है बिल्कुल काला नहीं पड़ेगा और उसमें पपड़ियाँ भी नहीं जमेगी। तो जो कपड़ा है बिल्कुल ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा ही गीला होना चाहिए। और आटे को इस तरह से आप फ्रिज में रख देंगे तो बिल्कुल भी आटा काला भी नहीं पड़ेगा और बिल्कुल इसमें जो काली काली पपड़ियाँ जम जाती है वो बिल्कुल नहीं जमेगी। तो आई होप आपको ये वाला टिप भी मेरा पसंद आया होगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे सारे टिप पसंद आए होंगे। सबसे ज़्यादा आपको मेरा कौन सा टिप पसंद आया मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टिप्स के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.